हेलो अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel, another day another vlog in my life. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। तो जनाब आज का भी व्लॉग हम वहीं से स्टार्ट कर रहे हैं। कल यहाँ पे मैंने फ़िनिश किया था। कल हम लोग थे जी स्टैनली पार्क में और स्टैनली पार्क से हम लोग निकल रहे हैं और मैंने सोचा आपको दिखा दूँ कि हमने इसके बाद क्या प्लान किया था, क्योंकि हम लोगों ने ये सोचा था कि हम स्टैनली पार्क से निकलेंगे और फिर हम लोग सीधा खाना लेंगे और घर चले जाएंगे। कल हम लोग गए भी थोड़ी देर के लिए, लेकिन हमारे पास अभी हाफ डे बाकी था क्योंकि इतनी गर्मी थी और हमने पूरा पार्क चूँकि हमने कैरेज में देख लिया था तो हमें कुछ ऐसा मज़ा नहीं आ रहा था और कुछ देखने के लिए। तो हमने कहा चलो, हमने तकरीबन एक घंटे की राइड ली थी, पंद्रह बीस मिनट की हमने ड्राइव कर लिया। हमने कहा चलो यहाँ से निकलते हैं। निकलने के बाद हम लोग आज एक नई चीज़ एक्सप्लोर करते हैं और वो क्या करनी है जनाब, वो हम करने वाले हैं यहाँ के जो अच्छे दो जो सबसे टॉप के मॉल्स हैं वहाँ पे, क्योंकि मैंने यहाँ पे देखा कि सबसे रेटिंग के हिसाब से कौन सा सबसे बड़ा मॉल है और कौन सा सबसे अच्छा मॉल है। तो उस हिसाब से हमें दो मॉल्स की मिली है जी, जो ज़्यादा लोगों ने उनको अच्छा बोला हुआ था। तो हम लोग जा रहे हैं जी। पहला मॉल जहाँ हम जाएंगे उस मॉल का नाम है जी पीसी पैसिफिक सेंटर। सुना है कि ये मॉल डाउनटाउन में है और लेकिन डाउनटाउन के अंदर इसका ये एक बड़ा मॉल, ऐसा नहीं है कि एक मॉल है, ये एक स्टोर एक जगह पे है, दूसरा दूसरी जगह पे है, स्ट्रिप मॉल टाइप का मॉल है क्योंकि डाउनटाउन है, इसमें बहुत बड़ा मॉल वो एक जगह पे नहीं था। तो अभी हम लोग जा रहे हैं डाउनटाउन की तरफ ताकि हम लोग जाएं और फिर हम लोग मॉल में जाके देख सकें कि वहाँ पे क्या है। शॉपिंग का तो ऐसा सच कोई प्लान नहीं है क्योंकि हमारी गाड़ी में इतनी जगह ही नहीं है कि हम लोग शॉपिंग करें और वो सारी चीज़ें उधर रखें। और दूसरा सेम कंट्री है, प्रोविंस बेशक डिफरेंट है लेकिन कंट्री सेम होने की वजह से आपको नाइन्टी नाइन परसेंट चीज़ें सेम ही नज़र आती हैं। मुझे तो कुछ भी ऐसा नज़र नहीं आया अभी तक कि जो यहाँ पे मिल रहा हो और हमारे जहाँ हम अल्बर्टा में जहाँ हम रहते हैं वहाँ पे ना मिल रहा हो। तो इसलिए हम लोग अंदर आए हैं और बस देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं, किस तरह का मॉल है। तो ये एक ये वाला इतना एक ये स्टोर है, एक इस मॉल के अंदर एक स्टोर है जो इसकी ये थ्री स्टोरीज़ हैं और यहाँ पे सारे हाई एंड ब्रांड्स हैं और ये इतना एक्सपेंसिव था, इतना एक्सपेंसिव, लाइक कोई भी चीज़ अगर आप उठा के देखें तो 200-300 डॉलर से कम का कुछ भी नहीं था। Not even आपको अगर बेल्ट ख़रीदना है, अगर आपको हल्की सी छोटी सी कोई बो लेनी है, टाई लेनी है, एनीथिंग, सब कुछ बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था। तो हम लोगों का तो कुछ ऐसा प्लान नहीं बना यहाँ से कुछ ख़रीदने में, लाइक क्योंकि I don't think so कि ये चीज़ें इतनी वर्थ करती हैं कि उनको थ्री हंड्रेड डॉलर अगर आपने एक छोटा सा आपने कोई चीज़ लेना है, बेल्ट लेनी है या वो लेनी है या कुछ भी लेना है। मैंने एक की रिंग देखा तो उस की रिंग की प्राइस भी टू नाइन्टी नाइन थी, तो मैंने बोला नहीं जी ये तो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है। और मैंने पहले भी आपको बताया कि मेरा कुछ प्लान भी नहीं था यहाँ पे शॉपिंग करने का, क्योंकि अगर मैं शॉपिंग करती हूँ तो मेरी गाड़ी में बिल्कुल भी जगह नहीं है, क्योंकि हमारी गाड़ी का ट्रंक छोटा है तो उस गाड़ी में उतना ही सामान आ रहा है कि जितना हम लोग अपना भर के लेके आए हैं, बस उसी को हम वापस लेके जाएंगे तो that's it, यही हमारी गाड़ी में इस वक्त आ सकता है।
तो जनाब मॉल में हम लोग घूम रहे हैं, देख रहे हैं मॉल तो बहुत अच्छा था, स्टोर भी बहुत वेल मेंटेन, लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से इसको रखा हुआ था। क्यों ना रखे, जहाँ पे इतनी हाई एंड चीज़ें होंगी वो लोग कैसे उस स्टोर को मेसी रख सकते हैं या गंदा रख सकते हैं। इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इसको मेंटेन किया हुआ था और प्यारा था, डेकोरेट भी अच्छा हुआ था, फर्स्ट टाइम था। लेकिन मुझे इस तरह के एक्चुअली पर्सनली मुझे इस तरह के मॉल्स अच्छे नहीं लगते कि जिसमें एक स्टोर से आप निकलें फिर आप स्ट्रीट में जाएँ फिर दूसरे स्टोर में एंटर हुए। मुझे स्ट्रिप मॉल्स बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, मुझे तो वो मॉल अच्छे लगते हैं जो पूरा एक मॉल होता है, आप जाएँ अंदर ही अंदर दूसरे स्टोर्स में आप एंटर होते जाते तो वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो बस जनाब वहाँ से हम लोग निकले नहीं हैं अभी, वो जैसे ही हम स्टोर से नीचे आए हैं स्टेयर्स के तो फिर इधर आ गए हैं जी हम मैकडोनल्ड में कुछ बच्चे लेंगे यहाँ पे खाने पीने के लिए, फिर यहाँ से निकलेंगे और उसके बाद हम लोग जाएंगे एक और जगह पे। तो जनाब ये है सरप्राइज़, सरप्राइज़ आपके लिए ऐसा इस तरह से तो नहीं है, मेरे और मेरे बच्चों के लिए था। क्योंकि मैंने अपने हस्बैंड से पूछा कि हम किधर जा रहे हैं, तो बोलते हैं बस तुम देखती जाओ, रास्ता याद आ रहा है। मैंने कहा नहीं मुझे तो बिल्कुल नहीं याद आ रहा, क्योंकि मैं डायरेक्शन में रस्तों में बहुत बुरी हूँ। जब मैं ड्राइव करती हूँ तो मैं अपने हस्बैंड को बोलती हूँ कि या जीपीएस में डाल दें या आप साथ साथ बताते रहें, क्योंकि मैं तो बिल्कुल भी मुझे कुछ नहीं पता चलता कि हम किधर जा रहे हैं और किधर नहीं जा रहे। तो जनाब मेरे हस्बैंड मुझे घुमा फिरा के एक जगह पे लेके आए और ये वो जगह है, हम लास्ट ईयर नहीं उससे पिछले साल यानी 2018 में हम लोग वैंकूवर आए थे और 2018 में हम लोगों ने पहली नाइट स्टे की थी होटल में, एंड then हम लोगों ने स्टे किया था एक एयरबीएनबी के एक हाउस में। और ये है जी वो हाउस, मैं आपको स्लो दिखाऊंगी क्योंकि वीडियो मैंने फास्ट बनाई थी, पीछे गाड़ी थी। तो ये जो आपको घर नज़र आ रहा है, इस घर के डाउन वाले पोर्शन में हम लोग थे, जो ग्राउंड फ्लोर है इधर वाला, इसमें हम लोगों ने स्टे किया था। इतना अच्छा घर था, इसमें पूरे थ्री फोर रूम्स थे, आ, उसके अलावा एक कॉरिडोर था, एक लिविंग रूम था, किचन था, लॉन्ड्री थी, सब कुछ था इस घर में। तो मैं जब इस दफ़ा भी आने का प्लान बना रही थी तो मैंने इस आदमी को, इसका कॉन्टैक्ट नंबर मेरे पास था तो मैंने इसको कॉल की, लेकिन उसने बोला कि कोविड की वजह से हम लोग एयरबीएन का बी का बिज़नेस हमारा बंद है, तो हम लोग किसी को भी रेंट आउट नहीं कर रहे अपनी जगह। और ये अच्छी प्राइस पे भी इन लोगों ने हमें दिया था, क्योंकि इस साल जो जिस होटल में मैं स्टे कर रही हूँ उसकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा है। ऑलमोस्ट इसका पर नाइट का हम लोग पे कर रहे थे फोर हंड्रेड से ऊपर हम लोग पे कर रहे थे पर नाइट का। और जो ये घर था ये पूरा का पूरा घर था और हमने इसका around I think I am not sure कि अराउंड टू हंड्रेड था या टू फिफ्टी लाइक this था, लाइक हाफ प्राइस थी उसके जो हम एक होटल के एक रात का हम लोग पे कर रहे हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो जगह अवेलेबल नहीं थी, क्योंकि इस आदमी के साथ अच्छा रहा था, बहुत ही अच्छे थे ये लोग, हस्बैंड एंड वाइफ रहते थे ऊपर और इन लोगों ने नीचे वाला जो पोर्शन था वो एयरबीएनबी पे लगाया हुआ था। तो हम लोगों ने इधर स्टे किया था, बड़ा ही अच्छा रहा था एक्सपीरियंस। लेकिन इंशाअल्लाह ताला आप देखें नेक्स्ट टाइम कभी अगर हम दोबारा यहाँ पे आए तो मैं दोबारा उस आदमी से कांटेक्ट करूँगी, उसका नाम था जेसन, और उसको बोलूँगी कि अगर वो हमें दे दे अपनी जगह तो हम लोग तो उसमें बहुत खुशी खुशी रहने को तैयार हैं।
तो जनाब वहाँ वहाँ से निकले हैं तो अब हम आ गए हैं एक और मॉल पे। ये जो है ये बर्नबी में मॉल है मेट्रोपोलिक जिसका नाम है मेट्रोपोलिक्स इसका नाम है और ये मेट्रो टाउन में है। और ये इतना अच्छा मॉल था, ये मुझे इतना अच्छा लगा। हालांकि इसके मैंने रिव्यूज़ पढ़े तो लोगों ने लिखा हुआ था बस ठीक है, ओके सा मॉल है, लेकिन मैं इधर आई तो मुझे बहुत अच्छा लगा, बड़ा अच्छा साफ़ सुथरा, बड़ा वेल ऑर्गेनाइज और सारे तरह के स्टोर्स भी इसमें अवेलेबल थे, तो जो कि हमें यही चाहिए होता है। स्टोर में हम लोग पूरा जो बाकी हाफ डे था मॉल में घूमने के बाद हम लोग पहुंच गए हैं जी इसी मॉल के अंदर ये था सुपर स्टोर। हमने बोला सुपर स्टोर से कुछ चीज़ें ख़रीदते हैं क्योंकि हमें कुछ चीज़ें बाई करनी थी, अपने बच्चों के स्नैक्स वगैरह और इस पानी वगैरह इस तरह की चीज़ें हमें ख़रीदनी थी, यहाँ से ख़रीदेंगे, इसके बाद निकलेंगे। आ, खाना हम लोगों ने ऑलरेडी ऑर्डर कर दिया ऑनलाइन, बस जाते हुए हमने पिकअप करना है और इंशाअल्लाह ताला पे घर जाएंगे और फिर उसको खाएंगे। तो हस्बैंड और बेटा वापस आ गए हैं सारा सामान लेके, इन लोगों ने गाड़ी में पहले रखा जाके, फिर ये अंदर आए, इन लोगों लोगों ने बोला कि चलो अभी चलते हैं क्योंकि I don't know अभी टाइम था थोड़ा इवनिंग में, तो हम लोगों ने सोचा शायद कहीं हम और घूम सकते हैं, लेकिन नहीं, हम लोगों बच्चों ने तो कहा कि बहुत थक गए हैं, घर वापस चलें। तो बस जनाब अब जा रहे हैं हम अपने होटल की तरफ वापसी, क्योंकि बच्चे बहुत थक चुके हैं, पूरा दिन इतना बिज़ी गुजरा। ऑल दो कि हम लोगों ने बहुत ज़्यादा वॉक नहीं की है, मॉल्स में ही थोड़ी सी की थी और इतना प्यारा मौसम हो गया। अब सुबह इतनी गर्मी थी, इतनी धूप, बहुत बुरा मौसम था। और अभी देखें यहाँ पे बारिश होने के बाद बारिश ड्राई भी हो चुकी है। तो इस जिस प्रोविंस में हम हैं वैंकूवर में, जो इसका सिटी वैंकूवर है, इसमें यहाँ पे लोग बोलते हैं कि जब भी आप घर से बाहर निकलते हैं तो आपके हाथ में एक अम्ब्रेला का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ के वेदर का कुछ भी नहीं पता होता कि किस वक्त बारिश हो जाए और किस वक्त आपको अम्ब्रेला की ज़रूरत पड़ जाए। तो एक अम्ब्रेला हर इंसान के बैग में ऑलरेडी मौजूद होती है। तो जनाब ये पूरी बातें करते करते मैं हम लोग पहुंच चुके हैं होटल में। होटल के अंदर हम एंटर हो जाएंगे, फिर मैं आपसे लूँगी इजाज़त, मिलूँगी कल आपके साथ इंशाअल्लाह ताला सेम टाइम पे सेम चैनल पे एक और मज़ेदार व्लॉग के साथ। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ट्रैवल सीरीज़ अच्छी लग रही होगी। अगर अच्छी लगे तो इस मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, एंड अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब ये मेरा नंबर अप जा रहा होता है, तो मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ। I am very thankful to all of you कि जिन जिन्होंने सब्सक्राइब किया, वीडियोस देखते हैं, लाइक करते हैं और कमेंट्स करते हैं। मुझे ये सारी चीज़ें देख के बहुत ही मोटिवेशन मिलती है। और मैं आ, मैं सच्ची बताऊं तो आप लोग ही हैं इस चीज़ के पीछे कि मैं एवरी डे इतना व्लॉग बनाती हूँ, फिर होटल जाती हूँ, फिर उसको मैं सारा उसको एडिट करती हूँ, सब कुछ करने के बाद इन मैं इसको मैं अपलोड करती हूँ कि इस पूरे प्रोसेस पे मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो जनाब बस मैं अब आपसे लूँगी इजाज़त। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों का भी टाइम अच्छा गुजर रहा होगा। और अभी मैंने सुना कि डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर डिफरेंट जगहों पे सब कुछ हालात पहले से बेहतर हो रहे हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब लोग अल्लाह ताला आपको अपनी अमान में रखे और आप लोग भी सेफ़ एंड साउंड हों, अपने टाइम को एंजॉय कर रहे हों अपनी फैमिली के साथ और अपने बच्चों के साथ। क्योंकि मैं जानती हूँ कि जब हम लोग लॉकडाउन में थे तो मेरे बच्चों ने तो बिल्कुल जीना हराम कर दिया था हमारा। वो बोलते थे कि क्या कर रहे हैं हम घर में हैं, हमें तो लोगों की शक्लें नज़र नहीं आ रही। तो बिल्कुल मैं जानती हूँ बड़ा मुश्किल हो जाता है एक ही जगह पे स्टे करना, अपने बच्चों के साथ लोगों से मिलना जुलना नहीं। लेकिन अभी कुछ लोगों ने ज़्यादा से ऐसे मैं फैमिलीज़ को जानती हूँ कि जिन्होंने एक दो फैमिलीज़ के साथ मिलना जुलना स्टार्ट कर दिया है ताकि वो लोग मिलें, लेकिन वो बहुत ज़्यादा लोगों के साथ इंटरेक्शन नहीं कर रहे। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप लोग अपने क्या क्या चेंजेस कर रहे हैं, क्या आप लोगों ने कुछ भी ऐसा मिलना जुलना लोगों के साथ स्टार्ट किया है कि अभी तक नहीं किया? क्योंकि कुछ फैमिलीज़ अभी भी बहुत ज़्यादा जिनके घरों में बच्चे हैं, जिनके घरों में बुज़ुर्ग हैं, वो लोग अभी भी बहुत केयर कर रहे हैं। तो मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में, मैं करूँगी आपके कमेंट्स का इंतज़ार। लेती हूँ आपसे इजाज़त, टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।